जैसे कि आपको पता है CPAT 2017 का रेजल्ट एनाउंस हो गया है अब काउसलिंग स्टार्ट हो गई है 13 अक्टूबर से और रेजिस्ट्रेशन को लास्ट डेट है 16 इसारी 15 अक्टूबर ऑनलाइन रेजिस्ट्रेशन को लास्ट डेट है और चाइस फिलिंग भी आज से 13 अक्टू है जो कि non-refundable है और first round of allotment डिस्प्ले होने की डेट 17 अक्टूबर है उसके बाद में रिजल्ट डिस्प्ले करने के बाद में document verification confirmation seat confirmation fee हमें पे करना होगा offline वहाँ पे उनका जो venue center लखनों में उन्हें बनाया है वहाँ पर भी मैं वैनू कौन सा है मैं बता दूंगा उसके बाद में 25th October को second round of allotment की list display करी जाएगी और 26th और 27th को 27th को second document verification होगा और seat confirmation fees पे करना होगा उसके बाद में उसका allotment लेटर हम डाउनलोड करेंगे 29th October को और लास्ट है कि mob up round 29th October से 31st October तक होगा हाँ तो document verification and seat confirmation के लिए लखनों में हैं दो सेंटर बनाए हुए हैं फर्स्ट है नैशनल होमोपैथिक मेडिकल कॉलेज बिराज खंड नियर हनेमन चौराहा गोमती नगर लखनों और सेकेंड है इंस्टिट आफ टूरिस्म स्टडीज नियू कैंपस लखनों यूनिवर्सिटी जानकी पुरम लखनों और मॉप अप राउंट कहां होगा उसकी में बता देगा है उसका एड्रेस है इंस्टिट आफ टूरिस्म स्टडीज नियू कैंपस लखनों यूनिवर्सिटी जानकी पुरम लखनौ और एक बहुत इंपॉर्टेंट यह यह बाद भी इस पर मैंशन करी गई है प्रॉस्टक्रस में कि अगर कंडिडेट फर्स्ट और में रजिस्ट्रेशन नहीं कराता है तो भी वो मॉप अप के लिए अपलाई कर सकता है अगर उसकी जनरल कैटेगरी में अगर इसकी राइंक राइंक बन से लेके राइंक नाइन थाओ सड़ी 9973 तक आ रही है तो वह लास्ट में अगर फर्स्ट और रिजिस्ट्रेशन नहीं कराता है तो मॉप अपके लिए डिरेक्टी रिजिस्ट्रेशन करा सकता है बन थाओजन फी पे करके जो कि नॉन रिफंडे के लिए राइंक बन तू 11,967 सी के लिए रैंक है 1,000 सॉरी फ्रॉम पर रैंक वन तू 11,943 स्टी के लिए रैंक है बन तू 11,661 यह कंडिडेट्स एलिजिबल है काउंसलिंग के लिए उसके बाद इन्होंने यह भी मेंशन कर रहा हुआ है कि अगर आप कॉलेज फर्स्ट रांड में अलोट हो जाता है और आप उसमें कॉलेज को रिपोर्ट नहीं करते हैं तो आप कॉंसलिंग से बाहर कर देए अगर आपको वासमनें नहीं लेंगे तो बहुत ही सही से केरफ वो BMSC College चाहिए तो अब सिर्फ BMSC College ही चूज करेंगे अगर BMSC चूज करेंगे तो और वो अलॉट हो गया तो आपको लेना पड़ेगा अधरवाइस Counseling से आप बाहर हो जाए अब मैं बताता हूं कौन से कौन से दोकुमेंट्स आपको उरिजिनल में ले जाने पड़ेंगे जिब डॉकुमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप जा रहे होंगे तो फस्ट है काउंसिलिंग लेटर जो आप डाउनलोड करेंगे वो आपको लिजाना पड़ेगा एड्मिट कार्ड हाइश्कूल मार्क सीट इंटरमेडियम लाग क्लास 12 मार्क सीट और अगर आपकी तो इन बिलॉंग करते हैं तो आपके पास वो भी सेटीफिकेट होना चाहीं सब सबसके इसए हटी स्थिकली हनीट काउ में बंक द्राफ्ट होना चाहिए सीट कन्फरमेशन फी का थाहिए सीट में झाल औरने के गथ दढ मेेरा चाहिए सीट एक होजए 疑न смहत रлом तरो प्राफ्ट होना चाहिए सीटिए